IPL 2020 में वैसे तो सभी टीमों को जीत का दावेदार माना जा रहा है, लेकिन भारतीय क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेंगी गत विजेता Mumbai indians पर। आपको बता दें, यूएई पहुंचते ही अभ्यास मैच के दौरान Mumbai indians के दिग्गज बल्लेबाज Rohit sharma और हार्दिक पांड्या ने तूफानी बल्लेबाजी कर IPL 2020 में सभी टीमों के दिग्गज गेंदबाजों को संकेत दे दिया है कि इस बार भी Mumbai indians के बल्लेबाजी का दबदबा रहेगा। दोस्तों, अगर आप भी Rohit sharma और हार्दिक पांड्या की बल्लेबाजी पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। 19 सितंबर को होने वाले आईपीएल के पहले मुकाबले से पहले Rohit sharma, हार्दिक पांड्या, ईशान किशन, कृणाल पंड्या जैसे Mumbai indians के सभी दिग्गज बल्लेबाज मैदान पर जमकर पसीना बहा रहे हैं। इस दौरान खास तौर पर स्टार बल्लेबाज Rohit sharma और हार्दिक पांड्या बेहद ही आक्रामक बल्लेबाजी करते नजर आए। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो आईपीएल के पहले मुकाबले में ही Rohit sharma और हार्दिक पांड्या तूफानी बल्लेबाजी कर तहलका मचा देंगे। विश्व के सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक Rohit sharma के फैंस की तरफ से दावा किया जा रहा है। आईपीएल के दौरान Rohit sharma एक ओवर में छह छक्के लगाने के अलावा मात्र 35 गेंद पर 120 रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बना सकते हैं। रोहित के बारे में यहां तक कहा जा रहा है कि आईपीएल के पहले मैच में ही हिटमैन Rohit sharma मात्र 35 गेंद पर 120 रन की तूफानी पारी खेल सकते हैं। Rohit sharma के अलावा Mumbai indians के पास एक ऐसा धाकड़ ऑलराउंडर बल्लेबाज है जो गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी के दम पर भी Mumbai indians की टीम को जीत दिलाने की क्षमता रखता है। जी हाँ, दरअसल हम बात कर रहे हैं टीम इंडिया के दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज हार्दिक पांड्या की। आपको बता दें कि मौजूदा समय में हार्दिक पांड्या विश्व के इकलौते ऐसे ऑलराउंडर बल्लेबाज हैं जो अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर किसी भी मैच का रुख मोड़ने की क्षमता रखते हैं। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो आईपीएल के पहले मैच में हार्दिक पांड्या मात्र 12 गेंद की पारी में 50 रन जड़ सकते हैं। दोस्तों, आपको क्या लग रहा है, आईपीएल के दौरान हिटमैन Rohit sharma और हार्दिक पांड्या ये अद्भुत कारनामा कर पाएंगे? धन्यवाद।